दोस्तों, शुरू हो चुका है 2024 olympia, जो इस साल होगा लास वेगास में। ये है olympia का साठवां साल और कहा जा रहा है कि इस साल olympia को फिल्माया जाएगा। ठीक जैसे 2013 में जनरेशन आयरन मूवी निकल के आई थी, वही चीज़ अब दोबारा होने वाली है 2024 olympia के साथ में, यानी कि इसको फिल्माया जा रहा है ऑलरेडी। सारे कॉम्पिटिटर्स की प्रेप पहले से ही फिल्माई जा चुकी है। इस बार का olympia पूरा एक मूवी बनके हमारे सामने आएगा, लेकिन कब, अभी इसकी एग्जैक्ट डेट अभी सामने नहीं आई। अभी ये यहाँ से भी और इसको फिल्माएंगे, मतलब ये olympia हो जाएगा, उसके बाद भी इसकी प्रोडक्शन चलती रहेगी, फिर अगले साल जा करके ये मूवी रिलीज होगी। तो ये बढ़िया है, लेकिन इसको व्लैड यूटिन ही डायरेक्ट कर रहे हैं, जो पहले वाली जनरेशन आयरन को भी डायरेक्ट कर चुके हैं। तो अब ये नहीं पता वो विलन किसको दिखाएंगे, हीरो किसको दिखाएंगे, hadi choopan को विलन दिखाएंगे या फिर डायरेक्ट लंसफर्ड को, सीबम को हीरो दिखाएंगे या फिर बाकी olympia कंपेटिटर्स को। बहुत सारी चीज़ें, स्टोरी बिल्डअप होगी, स्टोरी कई सारी फेक नरेशंस भी होती हैं। जनरेशन आयरन एक परसेप्शन भी बिल्ड करता है, चीज़ों को रॉ तरीके से नहीं दिखाता है। इस चीज़ के एलिगेशन काफ़ी बार इन पे लगे हैं, और किसने लगाए हैं सबसे ज़्यादा? फिल हीथ ने। वो सबसे बड़े विक्टिम रहे हैं एक फेक परसेप्शन के, कि उनको विलन दिखाया गया था, काय ग्रीन को हीरो दिखाया गया था, उनको अमीर और काय ग्रीन को गरीब दिखाया गया था, जबकि ऐसा था नहीं। एटलीस्ट उस पॉइंट ऑफ टाइम तक तो ऐसा बिल्कुल नहीं था। देखते हैं इस बार कहानी किसके फेवर में और किसके अगेंस्ट जाएगी। वैसे तो olympia वालों का ये कहना है कि ये एक रॉ डॉक्यूमेंट्री रहेगी, देखते हैं कितनी रॉ रहती है। खैर, मुद्दे की बात आज हमारी ये है कि olympia देखने के लिए एक शेड्यूल होना चाहिए, किस टाइम कौन सा इवेंट होने वाला है, मेंस ओपन बॉडी बिल्डिंग कब होगी, क्लासिक फिजिक कब होगी, इस चीज़ का पता होना चाहिए। इसके लिए आज मैं ये शेड्यूल वीडियो लेकर के आया हूँ। लेकिन उससे पहले हर बार की तरह आपकी उम्मीदों में पानी फेरता हुआ मैं आपको ये बता दूं कि olympia इस साल भी फ्री नहीं होने वाला है। हर साल की तरह ये लोग पिचहत्तर डॉलर्स जैसे पिछले साल इन्होंने लिए थे, इसी साल भी ले रहे हैं पिचहत्तर डॉलर्स, यानी कि करीबन सिक्सटी टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। उस पर अगर आप तीन सौ चार सौ रुपये इंटरनेट हैंडलिंग फ़ीस लगा दो तो वो लगभग सिक्सटी फाइव हंड्रेड से सिक्सटी सिक्स हंड्रेड के आसपास का अमाउंट बन जाता है, यानी कि वो अमाउंट आपको इस साल इनको देना पड़ेगा। अब ये मैं मान के चल रहा हूँ कि हर कोई इंसान इतना पैसा नहीं चुकाना चाहेगा olympia देखने के लिए। तो ऑब्वियसली देखो, olympia की सारी कवरेज जो है मेरे चैनल पे तो आएगी आएगी, उसमें वीडियो कवरेज से लेकर के मेरे अपने थॉट्स आप हमेशा की तरह देखोगे, यानी कि दिन में पाँच वीडियोज़, एक दिन में पांच वीडियोस आएंगी जैसे हर साल मैं लेकर के आता हूं। इस बार दोस्तों 12 अक्टूबर को आप पांच वीडियोस इस चैनल पे देखोगे। उम्मीद तो यही करूंगा कि मैं पांचों की पांचों अपलोड कर पाऊं, because वो एक एक्सट्रीम दिन हो जाता है मेरे लिए। पिछले साल मैंने दो दिन लगातार पांच वीडियोस अपलोड करी थी, prejudging वाले दिन भी, फाइनल्स वाले दिन भी, जिसके लिए मैंने लगभग तीस घंटे बिना सोए काम किया था। तो दस वीडियोज़ दो दिन में पिछले साल मैं अपलोड कर गया था। इस साल भी ये टारगेट रहेगा मेरा, यानी फाइनल्स वाले दिन भी मैं पाँच वीडियोज़ डालूंगा।
ये मेरा टारगेट है, अब देखता हूँ उसको कितना मैं चेज कर पाऊंगा। खैर, आपको एक एक मूवमेंट मैं कैप्चर करवाने की कोशिश करूंगा all about Olympia चैनल के थ्रू। और हाँ दोस्तों, हर साल की तरह मेरे से सब्सक्रिप्शन मत मांगना कि अविरल भाई अपना आईडी और पासवर्ड मेरे को बता दो, क्योंकि मैं बता तो दूं लेकिन olympia सिर्फ दो लोग ही एक डिवाइस पे देख सकते हैं। इसका मतलब अगर मैंने अपना पासवर्ड और आईडी आपको बता दिया तो मैं लॉग आउट हो जाऊंगा, <laughs> मैं ही नहीं देख पाऊंगा। तो मुझे देखना बहुत ज़रूरी है ताकि मैं आप लोगों को दिखा सकूं इस चैनल के थ्रू, और एक तरह से पूरी कवरेज चैनल पे रहेगी olympia की हर साल की तरह एक बहुत धमाकेदार तरीके से। फिलहाल तो आप ये देख रहे होंगे स्क्रीन पे कि अभी एमेच्योर olympia चल रहा है और ये भी फ्री नहीं है, पहले होता था, अब ये भी इन्होंने पेड कर दिया। कहने का मतलब पूरे पैसे लेकर ही मानेंगे ये। यहाँ पर हम लोग आज शेड्यूल देख लेते हैं। अब पहले देखो, इंडियन स्टैंडर्ड्स के हिसाब से बताऊँगा। पिछले साल olympia ऑरलैंडो फ्लोरिडा में हुआ था, तो इंडिया ऑरलैंडो से साढ़े नौ घंटे आगे चलता है, पर इस साल का olympia होगा लास वेगास में। और वैसे भी अगर आपको पता ना हो, लास वेगास से ही olympia पिछले 20-25 साल से होते आ रहा है, तो इंडिया लास वेगास से साढ़े बारह घंटे आगे चलता है। तो मैं आपको डायरेक्टली यहाँ पर अब इंडियन टाइमिंग बताने जा रहा हूँ, किस टाइम आप क्या देखोगे। यहाँ पर हम लोग बात करते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस आप देखोगे ग्यारह तारीख को रात के साढ़े बारह बजे, और इस दिन मैं पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस आपके सामने कवर करूंगा। वीडियो अब रात में बनाऊंगा तो आप समझो कि वीडियो आपको दोपहर तक देखने के लिए मिलेगी, यानी कि ग्यारह तारीख को ही दोपहर में मैं कहीं ना कहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस की वीडियो डाल दूंगा, एनालिसिस पूरा बताऊंगा कि किसने क्या बोला, कौन कितना तैयार है, कौन कितना पानी में। इसके बाद अगर हम चलते हैं तो अगली चीज़ आती है olympia prejudging. रात के दस बजे, यानी इसी ग्यारह तारीख को दस बजे आप रात में देखोगे olympia की प्री जजिंग, जिसमें हमें सिर्फ एक ही मेंस डिवीजन दिखाई देगी जो होगी मेंस टू ट्वेल्व, बाकी सारी फीमेल डिवीजन्स हैं। इनके बाद अगर हम चलते हैं तो अगला दिन लग जाता है दोस्तों, ये आती है बारह तारीख, और बारह तारीख को आप सुबह साढ़े छः बजे देखोगे टू ट्वेल्व olympia के फाइनल्स होते हुए। उसके बाद में fitness figure Olympia, women's physique Olympia, Miss Olympia और वेलनेस olympia, इन सबके भी फाइनल्स हो जाएंगे। और उसके बाद आखिरकार हम लोग देखेंगे यहाँ पर mister Olympia men's open body building की प्री जजिंग। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट दिन हमारा होने वाला है। सुबह साढ़े छः बजे हमें ये सारे इवेंट्स देखने के लिए मिलेंगे। ये है बारह तारीख। अब बारह तारीख को हम वापस रात में चलते हैं और आ जाते हैं दस बजे। तो रात के दस बजे आप लोग देखोगे classic physique, men's physique, bikini Olympia और व्हील चेयर की प्री जजिंग। ये सारी प्री जजिंग्स रहने वाली है। बट व्हील चेयर के अंदर ये याद रखो कि प्री जजिंग के साथ ही ये लोग फाइनल्स भी करवा देंगे, ऐसा हर साल होता है। तो ये आप 10 बजे देखोगे और इनकी भी मैं ऑब्वियसली कवरेज रात भर करता रहूँगा, वीडियो बनाता रहूँगा। तीन चार बजे भी रात में वीडियो आ रही होंगी, तो ये आप एक्सपेक्ट करके चलना, क्योंकि हर साल ऐसा होता है, कई सालों से ऐसा हो रहा है। किसी भी टाइम वीडियो आ रही होंगी, जैसे जैसे इवेंट्स खत्म वैसे वैसे मेरी वीडियो चैनल पे आने को तैयार। इसके बाद दोस्तों आखिरकार आ जाता है वो दिन जिसके लिए हम सब लोग mr olympia का नाम जपते हैं पूरे साल, यानी कि फाइनल डे। ये है संडे, तेरह तारीख, और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं सुबह साढ़े सात बजे की। सुबह साढ़े सात बजे mr olympia शुरू हो जाएगा मेंस ओपन बॉडी बिल्डिंग। अब मैं आपको बता दूं, ये लोग एकदम सुबह सुबह करवा देते हैं मेंस ओपन के ही फाइनल्स और सारे कंपैरिजन राउंड्स, कॉल आउट सब करवा देंगे। उसके बाद वो लोग सारे पीछे बैक स्टेज। फिर आते हैं मेंस फिजिक वाले, बिकनी वाले, क्लासिक फिजिक olympia, इन सब के फाइनल्स हो जाएंगे हाथों हाथ और सारे रिजल्ट्स हमारे सामने। आखिरकार दोबारा ये लोग लाते हैं स्टेज पे सारे mister Olympia men's open body builders को और फिर अनाउंस करते हैं कौन बनेगा 2024 का mr olympia. तो mr olympia बिल्कुल शुरुआत में थोड़ा सा होगा जिसमें कि पूरे एनालिसिस, कॉल आउट्स, ये सब चीज़ें। उसके बाद mr olympia दोबारा होगा आखिरकार जिसमें रिजल्ट अनाउंस होगा। तो ये है हमारा संडे वाला दिन, सुबह साढ़े सात बजे से लेकर के समझ लो ये चलता रहेगा बहुत लंबा, ये लगभग बारह बजे तक दोपहर के जा कर के ख़त्म होगा olympia और बारह बजे हमें समझ आएगा कौन mr olympia 2024 का बनता है। ये है पूरा का पूरा शेड्यूल। मेनली olympia जो इंडिया में हम लोग देखते हैं सैटरडे और संडे वाले दिन ही देखते हैं। तो ये जो मैंने अभी पूरा आपको शेड्यूल बताया ना, ये सैटरडे और संडे के अंदर अंदर ही सारे इवेंट्स हो जाने वाले हैं। तो मुझे तो लगता है बहुत ही मज़ेदार इस बार का olympia जाने वाला है, क्योंकि साठवां साल है तो कुछ तो इनको स्पेशल करना चाहिए। मैं दोस्तों एक बात रखता हूँ आपके सामने, कुछ स्पेशल करो ना करो, olympia की जो क्वालिटी है ना वो टॉरेंट से डाउनलोड हुई पायरेटेड मूवी जैसी नहीं होनी चाहिए। इस साल के आर्नोल्ड क्लासिक से mr olympia प्रमोटर्स को कुछ सीखना चाहिए। इस साल के आर्नोल्ड की क्वालिटी पता है कैसी थी? जैसे आप किसी थिएटर में जाकर के आईमैक्स मूवी देख रहे हो, सोचो उनकी क्वालिटी को मैं आईमैक्स से कंपेयर कर रहा हूँ और वो दे रहे हैं उस क्वालिटी को फ्री में, और ये olympia वाले पायरेटेड क्वालिटी दिखाने के लिए भी पैंसठ सौ रुपये चार्ज करते हैं। उस क्वालिटी में ऐसा लगता है सारे body builders off season compete कर रहे हैं। इस साल के आर्नोल्ड का अगर आपको याद हो तो ना आर्नोल्ड की लाइव स्ट्रीमिंग रुकती है एक बार भी। ऐसा नहीं होता ना कि कोई बड़ा एथलीट उतर के आ रहा है, मान लो जैसे olympia में कोई बड़े एथलीट सीबम उतर के आ गए पोजिंग करने, तो सर्वर पे इतना लोड आ गया कि सर्वर ही हैंग हो गया, चल ही नहीं रहा olympia. ये चीज़ ना हो यार बस आर्नोल्ड में, क्योंकि नहीं होती है। इस साल आर्नोल्ड में एक चीज़ बहुत अच्छी थी, सिंगल कैमरा था सामने सामने, वेरियस कैमराज अलग अलग नहीं लगे हुए थे olympia की तरह। अब बॉडी बिल्डिंग एक ऐसा शो होता है ना दोस्तों जिसमें सिंगल कैमरा होना अच्छी बात होती है। मल्टीपल कैमराज जब दिखाते हैं तो एक क्लियर शॉट इससे पहले कि मिले कौन बॉडी बिल्डर कैसा दिख रहा है, इतने में पोजिंग चेंज हो जाती है। तो इसलिए यहाँ पर मल्टीपल शॉट्स की जरूरत नहीं है। ये कोई क्रिकेट मैच या कोई मूवी की तरह हम इसको नहीं देखते हैं, हम लोग इसे घूर घूर के देखते हैं कि एक बॉडी बिल्डर के एक एक बॉडी पार्ट को। इसलिए सामने सामने एक सिंगल कैमरा होना, साफ कैमरा होना, अच्छी क्लैरिटी कैप्चर कर ले वो ज़रूरी है। पीछे का बैकग्राउंड इतना क्लियर हो कि आसपास के एथलीट्स का पूरा शरीर ठीक तरीके से दिखे, ना कि वो डिस्को लाइट्स पड़ रही हो। तो olympia में इतना ज़्यादा अगर पैसा ले रहे हैं, साठवां साल इस साल का olympia का चल रहा है, इतनी हम उम्मीद करेंगे कि कोई टेक्निकल एरर ना आए इनकी लाइव स्ट्रीमिंग में, क्योंकि ज़्यादा लोग ऑनलाइन ही देख रहे हैं वर्ल्ड वाइड। थोड़े बहुत ही तो वो लोग होते हैं जो वहाँ पर लास वेगास पहुँच के देख पाते हैं डायरेक्टली, इसलिए हर कोई तो लास वेगास जा नहीं सकता। मैक्सिमम लोग हम जैसे ही हैं जो ऑनलाइन बैठ करके देखते हैं, जिनको क्लियर विजन नहीं मिल पाता है olympia में कौन एथलीट कैसा दिख रहा है। I hope olympia वाले पिछले कई सालों की इस गलती को इस साल सुधार ले।
बस उम्मीद ही कर सकते हैं। नहीं तो सच में एक बात बताऊं, जितना पैसा ये हर साल चार्ज करते हैं ना Olympia दिखाने का, वो पैंसठ सौ रुपया इन्हें हमें देना चाहिए। ऐसी लाइव स्ट्रीमिंग देखने का कुछ तो इनाम मिले। खैर हमारा दिल बड़ा है और हमारी ज़रूरत भी, तो इसीलिए चुकाते हैं और लोग तब भी Olympia देखते हैं, भले ये लोग बिल्कुल ना सुधरे। और इस बार हम ये भी उम्मीद करेंगे कि ये एक अच्छा बैकग्राउंड पीछे रखे। ब्लैक बैकग्राउंड तो अभी ये लोग रख नहीं सकते क्योंकि इतने सारे स्पॉन्सर्स दिखाने होते हैं, जिसके चलते एथलीट की जो ओरिजिनल स्किन क्वालिटी है, मसल सेपरेशन है, वो सब खराब हो जाता है कैमरा पे। तो वो चीज़ें अगर सुधार सके कुछ हद तक बेहतर होगा। डिस्को लाइट्स बना करके उसको पूरा एक डिस्को बार ना बना दे Olympia की स्टेज को, तो बेहतर होगा। इतना ही कर दें बस, ऑडियंस को और क्या चाहिए, एक बेटर व्यूइंग एक्सपीरियंस। क्योंकि यार देखो, ऑडियंस है तो गेम है। यहाँ पर दोस्तों यही था पूरा का पूरा शेड्यूल जो मैंने आपके सामने रखा। नहीं समझ आए तो एक बार फिर से वीडियो देख लेना ताकि आपको इंडियन टाइमिंग के हिसाब से पूरा शेड्यूल पता लग जाए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अब मिलते हैं कल मेंस फिजिक प्रिडिक्शन के साथ में, और बस फिर तो Olympia ही शुरू हो जाएगा। तब तक के लिए दोस्तों स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।